पिन्हर्ता श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा मैं बहाँ जाने के स्तान पर ये कहाँ पोंच गया कहाँ जा रहे हो पुत्र मैं यहां क्यों, वाराद ये कैसे कर रही है मा मा हो तुम्हारी फिर भी तुम्हें मेरी शक्तियों का भान नहीं और तुम्हें एक ऐसे शत्रू से युद्ध करने जा रहे हो, जिसकी शक्तियों का तुम्हें ग्यान ही नहीं। कैसे योधा हो तुम। कौन है तुम्हारा शत्रू। क्या अस्त्रशस्त्र है उसके पास। कितना सामर्थ्यवान है वो। क्या माया का ज्यान है उसे? उसकी सहयोगियों की संख्या क्या है? इसका ज्यान भी है तुम्हे? मा उचित कहती है, मुझे ये सब तो कुछ भी ज्याद नहीं है। जब शत्रु का कोई ज्यान ही नहीं है, तो उसके विरुद्ध रणनीती का निर्मान कैसे करोगे? और रणनीती के बिना, रण कैसे करोगे? आप सर्वधाओ जित कहती है मा, उसके विशे में सब कुछ ग्याद करूँगा मैं, मैं शिक्र किसी को बेजूँगा. किसी को नहीं, भाखन और उसके सयोगी, मैयूरन और सिरन को भेजो. भाखन, मैयूरन और सिरन का प्रणाम स्विकार करें. भाखन, मैयूरन और सिरन का प्रणाम स्विकार कीजी. अजोर समराथ, भाखन को भास हो गया है, यह आपके मन में क्या चल रहा है, आपके बताये बिना में सब समझ गया, अब आप अपनी चिंताएं मुझ पर छोड़ दीजिए, अब जो भी करना है वो में करूंगा. फिर होने वाली पुत्र वतु, प्रतम पार कहलाश आ रही है, आज में प्रतम पार उसे प्रत्यक्ष देखूंकी. मता, मता वो आ रही है. रुकी! रुकी! पुत्री, सर प्रतम अपना दाई ना पाओ बढ़ाओ. यह, इस वह मैंने आपके लिए बनाया है, भो! यह, नंदी जी, अभी क्या कहते कहते रुक है? प्रणाम मता. पत्री. आउ, पुत्री. तुम्हारा स्वागत है, कैलाश्म. यहां तुम सुरक्षित हूँ. मता, पुत्री देव सिना के साथ ऐसा वैवार क्यों कर रही है, जैसे उनका फूर्व का खोई परिचेह हो. आओ. हाओ, पुत्री. तुम्हें भूख लगी होगी न? बैठो. अब चिंता ना करें. मा अनुपूर्णा है. पताओ न, पुत्री. क्या बाता है तुम्हें? खीर, हल्वा, लड्डू, मोदत. पताओ, पुत्री. माता ने इतना कुछ प्रस्तुत कर दिया. किसका चुनाव करूं मैं? माता, कुमार कार्तिकी को तो खीर भाती है न? हाँ, मेरे विचार से तुम्हें भी खीर बहुत भाएगी. है न? माता, इस विपत्ती के समय में आपने हमें आश्रे दिया. उसके लिए आपका कोटी-कोटी धन्यवाद. इंद्यों आपको हमारा इस प्रकार का स्वागत और इतना कष्ट उठाने की कोई अवशक्ता नहीं थी. उचित्थोगा कि पुत्र कार्तिके और पुत्री देव सेना के विवा की चर्चा देवी शची से मैं नहीं अपीतु स्वयम देवराज इंद्र ही करें. पुत्री देव सेना आज प्रथम बार क्यालाश आई. तो इतना स्वागत तो स्वभाविक है ना? है ना पुत्री? माता इनकी सुरक्षा है तुम्हें. इनकी सुरक्षा का दायत अब मेरा है पुत्रवीर बाहु. अब देवी शची और पुत्री देए सेना की देखरेक मैं स्वयम करूंगी. आप निश्चिंत होकर पुत्र कार्तिके के पास लोट सकते हैं. पणा माता. ये तो बहुत शुब है कि ब्राता की यात्रश्री केदार्नास से आरंब होने जा रही है. क्योंकि अब मुझे माता और पिता श्री की एक पावन कथा सुना कर उन्हें विवाह के लिए मनाने का अवसर प्राप्त हो जाएगा. वेर्बा. रभु दो असूरी स्त्रियां उनको प्रतालित कर रही थी. जिनसे मैंने देवी सची और देवी देव सेना को सुरक्षित कर कैलाश में छोड़ाया हूँ. हुजद, कैलाश पहुंचके वो निर्चेंथ हो गए हूँ. हाँ, देवराज. मुझे तो ऐसा लगा जैसे माता पारवती उनकी प्रतिक्षा में थी. और कुमारी देव सेना को देखकर रती प्रसंद नहीं हुई. उन्होंने कुमारी देव सेना का बहुत इसने से सवागत किया. अर्धात मा अपनी भावनाओं पर मियंत्रण नहीं रख सकी. अब कहीं वीर बाहु ब्राता के सामने पूरी बात ना कह दें. क्योंकि फिर ब्राता विवाह को लेकर सचेत हो जाएंगे. मा ने कैलाश में परवेश के लिए सर परथम उनका दाहिना पाँ आले बढ़वाया. उन्होंने देवी देव सेना के लिए सभी परकार की वेंजन तैयार किये थी. और उनका स्वागत उन्होंने ऐसे क्या की जैसे कि वो उनकी पूत्री हो. मा ने उनका स्वागत अपनी पूत्री के समान किया होगा. क्योंकि वो प्रथम बार कैलाश जो गई हैं. अनुज गणेश, तुम्हें मैंने यहां आने की अनुमति कब दिए? ब्राता, आपकी आज्या का उलंगन नहीं किया मैंने. आपके साथ नहीं, आपके पीछे-पीछे आया हो. किन्तो क्यों? तुम्हें यहां आने की कोई आवशक्ता नहीं? ब्राता, केदार धाम तो संसार के महांतम तीर्थ स्थलों में से है. वहां आने से क्यों रोक रहे हैं आप मुझे? तीर्थ करने का अधिकार तो सभी को है. तो अपनी तीर्थ यात्रा संपन न करो, अनुज, कि तुम्हेरा पीछा नहीं है. सेना पती वीरभाव, आप सेना को यहां विश्राम करने का आदेश दें. मैं इस महान तीर्थ स्थली में पूजा की ये बिना आगे नहीं बढ़ सकता. ब्राता, सीधे पूजा? हाँ, अनुज, गनेश. मैं यहाँ पूण निष्ठा के साथ अपनी पूजा संपन करूँगा, और शीग रही आके बढ़ूँगा. क्योंकि अपनी इस यात्रा को पूण करने के पश्चाद, मुझे पशुपतास्तर भी प्राप्त करना है. और उसके पश्चाद, उस सुरा पद्मा और उसकी सेना को पराज़त करके, जयन्त और अन्य देवताओं को असुरों के आतंक से मुक्त करने का तायत तो भीनेबाना है. इसलिए अब तुम हटो मेरे मार्क से, मुझे पूजा के लिए सामगली भी एकत्रत करनी है. हाँ, हाँ, अवश्य कीजिये, ब्राता. किन्तु इतनी बड़ी भूल भला आप कैसे कर सकते हैं? भूल? कैसी भूल? आप यहाँ ऐसे ही पूजा कैसे कर सकते हैं? किसी भी तीर्थ में पूजा करने के पहले, उसकी कथाएं सुनकर, उसका महत्व और चरित्र दोनों ग्यात करने चाहिए. तब ही वो यात्रा और पूजा सफल होती है. ओचित, किन्तु क्या तुम्हें केदारना धाम के महत्व की कथा ग्यात है? हाँ, ब्राता. तो आप सुना भी दो, शुब कारे में इतना विलम करना उचित नहीं होता. अच्छा, तो सर्व प्रथम हमें आसन ग्रहन करना चाहिए. हूँ. अच्छा, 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 आप साफित नहीं होता है? हाँ, हाँ, शेरन, यहीं थे. हाँ, मयूरन, मुझे भी लग रहा है कि वो लोग यहीं थे. लेकिन कहाँ? यहां तो कुछ भी नहीं है, यहां भी कुछ नहीं है. फिर तू, यहां तो कुछ भी नहीं दिख रहा है. ही, सारे पधचिन इस हिम के नीचे छुप गए है. उसका उपाए है मेरे पास. तू, यहां तू, यहां तो, यहां थे. पावन धाम के दारनाथ और उसकी कथा का संबंध देवराज इंद्र और उन पंच महा असुरों से हैं जिन्होंने बिना किसी पूर्व सूचना के अचानक इंद्र लोग पर धावा बोल दिया था अब ये किस संकत की सूचना है काव दावा है हिरन्याक्ष जो अनेकों अस्त्रों का स्वामी था सुबाहू जिसकी बाहू वज्र के समान शक्तिशाली थी वक्त्रकंधर जो शरीर से वक्त्र था त्रिश्रिंग जो तीन सिंगों का था और लोही ताश जिसका तन लोहे का था ये तो बंच असुर है एमगंड अफ में अपने अस्त्रों का आवा हंकी थी ये पंच असुर ये तो आ जाए है नारायन नारायन साम देश्रिंग सब के काल के सामने आने का अवश्य कोई कारन है और बात रही इन पंच असुरों की तो इनका काल बनेगी स्वयम महादेव की शक्ति जब वे करेंगे काल का रूपधारन तभी पंच असुरों के पराजाई का बनेंगे कारन उससे पूर्व देवराज इंद्र आपको प्रस्थान करना होगा बंदा किनी के तक पर पहुँचना होगा और वहाँ पहुचने के बाद आराधना करनी होगी तपस्या करनी होगी प्रभु की और तब तक अन्य देवताओं का क्या दायत्व होगा रक्षा करनी होगी आपको देवराज इंद्र की और उनके तब की देवराज इंद्र महादेव की तपस्या करते रही और कुछ समय उपरांत उनके तब की तपो शक्ती पिताश्री तक पहुँचने लगी तब पिताश्री ने वो रूप धारन किया जिसकी कल्पना देवताओं ने भी ना की थी ना माँ से बाल, ना माँ से बाल से महादेव मही शुप में अही शुप में के दार्यामी अर्थाथ शेगर कव इस रूप में में के नस्रों गवंत करूँ हिरन्याक्ष, सुभाह, फक्रकंदर, त्रेशिंग और लोहिताश हाँ, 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 आप सराओं को प्रस्टोद करो लग्चा दोस्त माईश मैरे सक्तियालिव हो तुम्है ठाम लेगे मिष। वुम्हारा इतना दुसास वुम्हारा इतना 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 इत मुझे शाथिक रस्त नहीं कर सकते ओम नमाख शिवाए दुष्ट महीश मेरे अस्थर तुम्हा रांत करेंगे अम नमाख शिवाए अपने नेज रूप में दर्शन प्रदान करने किसी अपका कोटी-कोटी धनिवाद प्रभू अपने नेज रूप में दर्शन प्रदान करने कि कृपा करे प्रभू हे प्रभू के दारनाथ कृपा कर मेरा एक निवेदन स्रिकार करें जिस प्रकार आपने हमें पंच असरों से मुक्त किया है उसी प्रकार जो भी भागत यहां के दारनाथ आकर आपकी पूजा करेंगे उने भी अपने संकटों से मुक्ति प्राप्त हो किन्तो गणेश देवराज ने मंदा किनी के जिस तट पर प्रभू महादेव के आरादना की उसका नाम केदारनाथ क्यों पड़ा शिव जब महिश का रूप लेकर इंद्र के सामने प्रकट हुए तब इंद्र से कहा के दार यामी अर्थात बोलो शीग्र बोलो इस रूप में मैं किन-किन असुरों को जल में समाप्त कर दूँ इस प्रकार शिव द्वारा इस स्थान का नाम केदारनाथ पड़ा आज के बार जो भी भग मेरे यहाँ दर्शन करने के उपराद दोनों हाथों के अंजुली के साथ तीन बार यहाँ के पावंजल का पान करेगा वो अपने तीन कुलों के पित्रों को तार देगा क्योंकि बाए हाथ से चलपान कर माता के पक्षका और दाए हाथ से पित्र पिता महा और दोनों हाथों से चलपान कर अपना उतार करेगा और अपनी सभी समय साओं से मुक्ति प्राप करेगा आपका कोटी-कोटी धनिवाद प्रभू इस प्रकार यहां तपस्या और प्रार्थना करने पर प्रभू ने देवराज इंद्र को ही नहीं अपितु संपूर्ण जगत को उनके संकटों से मुक्त होने का उपाय प्रदान किया तो यह महिना है इस पावंतिर्थ की हाँ देव सेना पते कुमार कार्थिक है उस दिन के बाद मैं हाँ प्रती दिवस प्रभू केदानात की पूजा करते और यहां के इस जलकुन से जल पान करने है तू आया करता हूँ और मैं ऐसा कल्युक क्यांत तक करता रहोगा किन्तु एक बार जब शीद काल आया तो मुझे पूरे चार माह तक प्रतिक्षा करनी पड़ी थी इस जलकुन का जल हिम जो बन चुका था मैं अपनी पूजा अधुरी भी नहीं छोड़ सकता था किन्तु यहां के न्यूनितम तापमान की शीद का प्रबल प्रभाव मेरे शारीर पर पड़ रहा था जिससे प्रसंद होकर प्रभू ने अपने दर्शन प्रदान करने की क्रिपा की और मेरा उचत मार्ग दर्शन भी किया मुझे शमा करे प्रभू यहां का जल पूर्ण रूप से हिम बन चुका है जिस कारण मैं आपका जले विशेक करने में असमर्थ रहा प्रभू मैं तो यहां हूँ गिन्तो आपके शेश भग तो यहां आ भी नहीं पानके खिपा कर इस समस्या का कोई समाधान प्रदान करे प्रभू यह चार माहा जब शीट का ऐसा प्रकोप रहेगा और मेरे भग मुझ तक नहीं पहुंच सकेंगे तो ने मेरे दर्शन प्राप करने के लिए हाट के शुर में होगे जहां ऐसा ही एक कुंड होगा और मैं कैदार रूप में विराजमान प्रभान प्रभू इसलिए प्रभू का ये धाम यदि केदारनात कहला एक तो हटकिश्वर दूसरे केदार के नाम से प्रतिष्टित होगा बुराता केदारनात के कथा से कितने प्रभावित लग रहे है परन्तु अभी तो केदारनात से जुड़ी माता और पिताश्री की मुख्य कथा सुनाना शेश है जब भी कोई भक्त पूर्ण आस्था और विश्वास के साथ इश्वर का आवाहन करता है तब प्रभू किसी ना किसी रूप में आकर उसकी रक्षा अवश्य करते हैं